प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है हमारे स्मार्ट कैंपस इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल पर। ये आपका ही चैनल है और आज हम डिस्कस करेंगे ह्यूमन डिजीज़ के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले तो आ, हम लोग बीमार क्यों होते हैं, स्पेशली डिजीज और हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य, इन दोनों के आ, बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। डिजीज यानी कि रोग, हमारी बॉडी में यदि कोई एंटीजन पैथोजन इंटर करता है तो स्पेशली हमारी जो एंटीबॉडी है पहले तो उससे लड़ने की कोशिश करती है और जब लड़ने में असमर्थ हो जाती है तो ऐसे में हम बीमार हो जाते हैं, ठीक है। डिजीज का अगर डेफिनेशन की बात करें तो सामान्य अवस्था में कोई परिवर्तन जो कि असहजता, अक्षमता या स्वास्थ्य में क्षति उत्पन्न करता है, आपके स्वास्थ्य में क्षति उत्पन्न होती है, रोग कहलाता है। Disease unisynesis, disease, dis plus ease. स्वास्थ्य क्या होता है, हेल्थ किसे कहते हैं? व्यक्ति की शारीरिक, मानसिक और सामाजिक पूर्णता बिना किसी रोग या दुर्बलता के स्वास्थ्य कहलाता है, हेल्थ कहलाता है। यानी कि किसी भी व्यक्ति को शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से और सामाजिक रूप से पूर्णतः अगर वो स्वस्थ है देन उसे हम क्या कहते हैं, हेल्थ कहते हैं, स्वास्थ्य कहते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने ये डेफिनेशन 1948 में दी थी। रोगों के बचाव के उपाय को हम प्रोफाइलेसिस कहते हैं। रोग का कारण एवं प्रसार का अध्ययन जो है एपिडेमियोलॉजी कहलाता है। शरीर में रोग कारकों का अध्ययन इटियोलॉजी कहलाता है। शरीर में जो रोग कारक होते हैं उनकी स्टडी क्या करना क्या कहलाता है, इटियोलॉजी कहलाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, मानव में होने वाले कुछ प्रमुख रोग हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बैक्टीरिया से होने वाले रोगों के बारे में, then virus, then protozoans. Okay, जीवाणु जनित रोग यानी कि बैक्टीरिया से होने वाले रोग कौन-कौन से हैं उनके बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे। सबसे पहले हम बात करेंगे तपेदिक, जिसे हम टीबी कहते हैं, क्षय रोग भी कहते हैं, ट्यूबरक्लोसिस भी कहते हैं। इसका जो पैथोजन है, इसको जो रोग फैलाने वाला जो कारक है, रोग कारक है, वो है कौन सा बैक्टीरिया है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है आपका टीबी फैलाता है। और संक्रमण का तरीका क्या है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शंस। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा स्पेशली एक पर्सन से दूसरे पर्सन में यह ट्रांसमिट होता है। आ, लक्षण क्या है? सिम्टम की बात करें, खांसी, ज्वर आएगा आपको, यानी कि बुखार आएगा, श्वास फूलेगी आपको, वीकनेस, दुर्बलता आएगी, बलगम तथा थूक में ब्लड आएगा, डोट्स के माध्यम से इसका इलाज होगा, direct observation, treatment, short course therapy, ठीक है। और जांच कौन सी होगी? <clears throat> मेंटॉक्स टेस्ट होगा इसका, मेंटॉक्स टेस्ट। तो पहला था टीबी, जिसके बारे में हमने बात की। सेकंड है डिप्थीरिया, जिसे कंठ रोहिणी भी कहते हैं, डिप्थीरिया, कंठ रोहिणी। कौन से बैक्टीरिया से होगा? कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरी से होगा। प्रॉब्लम क्या होगी आपको? श्वास लेने में पीड़ा होगी, तेज बुखार आएगा। जांच क्या करानी पड़ेगी हमें? सीक टेस्ट कराना पड़ेगा, सीक टेस्ट, यानी कि डिप्थीरिया के लिए आपको सीक टेस्ट कराना पड़ेगा। नेक्स्ट है काली खांसी, कुकर खांसी, whooping cough, hundred day cough, सौ दिन का कफ, इसे काली खांसी, कुकर खांसी कहते हैं। किससे फैलेगा? किस बैक्टीरिया से फैलेगा? वोर्डला पार्टुसिस, वोर्डला पार्टुसिस से फैलेगा। लक्षण क्या है? बच्चों में अधिक व लगातार आने वाली तेज खांसी, बहुत तेज खांसी होती है, जिसमें बहुत सारा प्रॉब्लम्स भी आपको देखने को मिलता है। हैजा, स्पेशली आपने गर्मियों के समय में बीमारी सुनी होगी हैजा, जिसे हम कॉलेरा कहते हैं, और विब्रियो कॉलाई नामक बैक्टीरिया के द्वारा होती है। लक्षण क्या है? बमन होंगे, दस्त होंगे, निर्जलीकरण यानी कि ब्लड सॉरी बॉडी में वाटर की कमी हो जाती है, डिहाइड्रेशन ज़्यादा होता है, इसलिए हमको स्पेशली ऐसी सिचुएशन में पानी पीते रहना चाहिए। नेक्स्ट है निमोनिया। निमोनिया कौन से बैक्टीरिया से होगा? स्ट्रेप्टोकोकस डिप्लोकोकस निमोनियाई। यह हीमोफिलियस इन्फ्लुएंजा द्वारा भी होता है। निमोनिया हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा द्वारा भी होता है। लक्षण क्या है? फेफड़ों में संक्रमण, श्वास लेने में पीड़ा, तेज बुखार, ठंड लगना, कफ बनना, सिर दर्द, तीव्र संक्रमण में होठों तथा नाखूनों का रंग नीला होने लगता है। तो निमोनिया जो है, इसके आपने लक्षण के बारे में बात की। प्यारे विद्यार्थियों, यदि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है देन वीडियो को लाइक करिए, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आज से हम आपके लिए आ, मेडिकल की प्रिपरेशंस के अकॉर्डिंग आपकी तैयारी कराएंगे। आप सिक्स टू ट्वेल्थ किसी भी क्लास के हैं तो इस वीडियो को देख सकते हैं। यदि आप मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, आ, किसी भी तरह का एग्जाम हो, यूपीएससी हो, पीएससी हो, या किसी अन्य राज्य का जो है सिविल सर्विसेज़ के एग्ज़ाम हो, आप उनमें इस तरह के क्वेश्चंस देख सकते हैं। तो आप प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा, अंत तक वीडियो देखिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट डिजीज जो है टिटनेस की बात करेंगे। आपने स्पेशली देखा होगा गांव में कि जब शहरों में या कहीं भी जहां आप हैं, यदि आपको कहीं पे जंग लगे हुए लोहे से आपको चोट लग जाती है तो स्पेशली आपके गार्जियंस बोलते हैं कि बेटा टिटनेस का टीका लगवा लो। तो क्या है, किस बैक्टीरिया से होता है टिटनेस? क्लोस्ट्रीडियम टिटनी से होता है। कौन सा बैक्टीरिया है? क्लोस्ट्रीडियम टिटनी से होता है। जबड़ों का ना खुलना, लॉक जो, स्पेशली जब आपको टिटनेस हो जाएगा तो आपके जबड़े बंद हो जाएंगे। शरीर में क्लोस्ट्रीडियम टिटनी झटके लगना, बेहोशी आना, ऑफिस्थोटोनस, राइनस सार्डोनिकस, चेहरे की पेशियों में स्ट्रेचिंग होना, खिंचाव होना। तो काफ़ी खतरनाक बीमारी है ये भी, जिसे हम आ, मामूली समझते हैं। कोई भी बीमारी मामूली नहीं होती, आपको तो पता है। कोढ़, कुष्ठ या हेंसन का रोग, लेप्रोसी, हेंसन्स डिजीज। प्यारे विद्यार्थियों, हर किसी का सपना होता है कि यदि उसे जीवन में रिसर्च करने का मौका मिले, कुछ बनने का मौका मिले, मेडिकल कॉलेज अगर मिले तो उसे सेंट्रल मेडिकल कॉलेज मिल जाए, आईसीएमआर के कॉलेज मिल जाए। भाई हर किसी की तमन्ना होती है, हमारी भी तमन्ना थी। जब हम मेडिकल college, SN medical college में थे, सरोजिनी नायडू मेडिकल कॉलेज में जब हम डायबिटीज़ पे रिसर्च कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं हम भी ये चाहते थे कि हमें भी लेप्रोसी का जो आपका सेंटर आगरा में है, कहीं ना कहीं हमें वो आईसीएमआर का कॉलेज मिल जाए। तो हर कोई चाहता है कि ऐसे स्कूल से आपका, ऐसे विद्यालय से, ऐसे मेडिकल कॉलेज से आपका अध्ययन हो, जिससे कि आप लोगों से, लोगों की सेवा अच्छे से कर सकें। स्पेशली जितने भी स्टूडेंट हमें देख रहे हैं, आप निश्चिंत रहिए, बस हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को देखते रहिएगा। हम आपको आ, बताएंगे कि किस तरह से आप तैयारी करें कि आप किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, स्पेशली मेडिकल एग्ज़ाम को, ठीक है। चलो, तो कोढ़, कुष्ठ या हैंसन रोग, पहले ऐसा माना जाता था कि कोढ़ बीमारी आ गई, हमें लगता है देवी देवता नाराज हो गए। हमारा देश अंधविश्वास में बहुत रहा है, अंधविश्वास में काफ़ी रहा है। लेकिन जब स्पेशली साइंटिस्ट ने जब रिसर्च करना स्टार्ट किया, हमें पता चला कि बीमारियां पैथोजेनिसिटी से होती हैं, पैथोजेंस फैलाते हैं बीमारियों को, तब कहीं जाके हम ये अंधविश्वास कम हुआ, देवताओं से थोड़ा सा जो है विश्वास कम हुआ, ठीक है। तो स्पेशली जो कुष्ठ रोग है, इसे माइकोबैक्टीरियम माइकोबैक्टीरियम बैक्टीरिया फैलाता है। त्वचा पर चकत्ते पड़ जाते हैं, घाव तथा गांठों का बनना, हाथ पैर की उंगलियों का गलना। इलाज क्या है? मल्टी ड्रग थेरेपी। आपको मल्टी ड्रग थेरेपी देनी पड़ेगी यहाँ पे। स्पेशली स्टूडेंट्स आपको एक बात देखनी होगी कि बॉडी में और भी बहुत सारे मैकेनिज्म हैं, बहुत सारी मेटाबॉलिक प्रोसेस हैं जिसमें एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं। तो एलर्जी के ऊपर भी आपको रिसर्च करना पड़ेगा, ये समझना होगा कि बॉडी में आखिर एलर्जी क्यों होती है। आपको पता है बहुत सारी मेटाबॉलिक प्रोसेस की वजह से भी एलर्जी हो जाती है। आप कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं तो ठीक है, हमें उसके बेनिफिट्स के बाद हमें उसकी जो उससे कॉसेस होने वाले हैं, जो हमें उससे जो हानियाँ होने वाली हैं, तो उसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। मियादी बुखार, टाइफाइड फीवर। टाइफाइड फीवर की अगर हम बात करें तो साल्मोनेला टाइफी नाम का जो बैक्टीरिया है इसे फैलाता है। संक्रमित भोजन तथा पानी द्वारा स्पेशली ये फैलता है। लक्षण क्या है? नियत ज्वर, रोज बुखार आएगा आपको, 39 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड, कमजोरी आएगी, अधिक होने पर आंत में छिद्र हो जाना, आंतों में छिद्र हो जाएँगे, उदर दर्द, पेट में दर्द होगा, कब्ज होगा, सिर दर्द होगा। और जांच कौन सी लगाएं, लगाएँगे आप मेडिकल लेबोरेटरी में? विडाल टेस्ट लगाएँगे। बहुत मजा आने वाला है प्यारे विद्यार्थियों, जब आप मेडिकल कॉलेज में होंगे और तरह-तरह के टेस्ट लगाना सीखेंगे तो बहुत अच्छा। आप ये मान लो कि आपकी एक्साइटमेंट का पीक होगा वो। जिंदगी के असली दिन हम तब जीते हैं जब हम अपने अनुसार जिंदगी जीते हैं। सोचिए जब आप डॉक्टर होंगे, आपके आ, शर्ट के ऊपर एप्रन पड़ा होगा, है ना, तो आपको वो खुशी मिलेगी जिसका आपने सपना देखा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट जो डिजीज है प्लेग, जिसे ब्लैक डेथ भी कहते हैं। प्लेग, प्लेग किस बैक्टीरिया से फैलेगा? यार्सिनिया पेस्टिस बैक्टीरिया से फैलेगा। तेज बुखार आएगा, सिर दर्द होगा, बगलों में गिल्टियों का सूज जाना, बेहोशी होना, तो ये प्लेग की लक्षण है। अब हम प्यारे विद्यार्थियों बात करेंगे वायरस से होने वाले डिजीज के बारे में। ठीक है, तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है इसलिए हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे वायरस से फैलने वाली डिजीज के बारे में।